पाक से सवाल लक्वी को कैसे मिली जमानत भारत पाकिस्तान से पूछ सकता है कि मुंबई हमले के मास्टर माइन जक्योर रह्मान लक्वी को सयुकत राष्ट के नियमों का उलंगन करते हुए कैसे जेल से रिहा किया गया क्योंकि उसका संगठन लश्करे तयबा आतंगवादी संगठन गुशित किया गया है माना ज़रा है कि भारत इसलामाबाद को एक कूट मीतिक नोट भेज कर सवाल करेगा कि लक्वी ने कैसे दो मुझलकों पर दस दस लाक रुपे जमा किये तता कौन इन मुझलकों के लिए आगया आया भारत को संदे है कि शायद I.S.I.E. ने मुझलकी की राश्री का इंतजाम किया ताकि लक्वी की रिहाई सूनिश्चित हो सके राहूल के अमेठी के अच्छे दिन बनेगा स्मार्ट सिटी कॉंग्रेस सुपाद्यक्ष राहूल गंदी के संसिद्य शेत्र अमेठी के अच्छे दिन आ गया है मोधी सरकार ने इस शहर को स्मार्ट सिटी के तोर पर विक्सित करने का फैसला लिया है अमेठी के ADM MP सरोज ने कहा कि केंद्र ने अखिले शैदों की सरकार को इस सिलसिले में सूचित किया है राज्य शहरी विकास विभाग ने अमेठी प्रशासन को इस सिलसिले में पत्र भीजा है उन्होंने कहा कि अमेठी को काफी आधुनिक और हाइटेक सिटी के तोर पर विक्सित किया जाएगा जहां वाइफाई सुविधा बिजली के आपूर्ती सडके कच्रे का हाई टेक निश्पादन प्रणाली विश्वस्तरिय शिक्षा प्रणाली इगवर्नेस आधी होगी काट फंटो के उचाई 80 सेंटिमिटर बढ़ी पिछले मैने नेपाल में आये विनाशकारी भुकम के बाद काट फंटो घाटी की उचाई में 80 सेंटिमिटर की बढ़ोतरी हुई है सर्विक्षन विभाग के निदेशक मदू सुदन अधिकारी ने बताया कि 25 अप्रेल को 7.9 की तीवरतावाले भुकम के 4 दिनों बाद अब यह बढ़कर 1338.80 मीटर हो गई है